जेनम सेकेंडियर का मैं मेटिकल सर्चिकल सेकेंड का मैं अगले टोपी के बारे में बात करूँगा एड्स एड्स क्या है एड्स का जो फूल फर्म होता है एक्वाइड एमिन डिफसेंसी सिंड्रॉम AIDS का जो फुल फरम होता है Acquired Immune Deficiency Syndrome AIDS एक ऐसी बिमारी है AIDS एक ऐसी बिमारी है इसके अंदर गत सरीर के जो immune system होता है सरीर में जो CD4 सेल होता है T सेल होता है, B सेल होता है इन सब को सिकाओं को, इन सब सेलों को AIDS इनकी जो पृत्रियोधक छमता होती है इन सभी छमताओं को धिरे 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 करके ये समाप्त कर देती है नश्ट कर देती है जिसके चलते ब्यक्ति का जो पृत्रियोधक छमता होता है ओ खतम हो जाता है और ब्रक्ति को किसी भी प्रकार का जब संक्रमन होता है वो संक्रमन पूरे सरीर में फैल जाता है और जल्दी ठीक नहीं होता है उसके अंदर कोई दवा नहीं काम कर पाता है जिसके चलते ब्रक्ति का डेथ हो जाता है एर्ट्स ऐसी भीमारी है जिसका आज तक न कोई इलाज है न कोई दावा है न कोई टिका करण है एर्ट्स का एक मातर ही उपा है वो है आपको बचाओ बचाओ ही इसका सबसे बेश्ट और बढ़िया इलाज है एर्ट्स क्यों होता है इसका क्या कारण हो सकता है इस होने का सबसे मुख्य कारण में आपको माना जाता है अनसेफ सेक्सूल इंटरकोर्स मतलब कि आप अस्रचित यह जबंध बनाते हैं तो आपको एर्ट्स होने की संभावना बढ़ जाती है आप अस्रचित आप किसी प्रकार की प्रिकॉसर नहीं लेते हैं आप यह जबंध बनाते हैं तो आपको एर्ट्स होने की डर रहता है एक से अधिक लोगों के साथ आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ सिक्स सबंद बनाईएगा तो आपको एर्ट्स होने का संभावना डर रहता है जैसे आप इंजक्शन ले रहे हैं सुई ले रहे हैं आज आप लोग देख रहे होंगे कि आज जो सुई चल रहा है डिस्पोजल सुई चल रहा है अधि आप सुई लेते समय एक ही इंजेक्शन से दो ती लोगों को सुई दे देते हैं तो उससे भी आपको एग बिमारी होने का डर रहता है यह बिमारी एक होता है जरे टिकली भी एक जनुरेशन से दुसरे जनुरेशन में भी जा सकता है जिसके मम्मी पापा इस बीमारी से ग्रसी थी तो बाच्चा में भी एफ बिमारी जा सकता है जिसल सरीर से कोई blood का secretion हो रहा है जिसके touch से आपके इसमें आपके भी blood में touch कर गया तो उससे भी अपको एफ बीमारी हो सकता है एड्स जैसे कुछ भर्म है कि लोगों को, जो ब्यक्ति एड्स से करसित है, उसके साथ हाथ मिलाने से, उसके साथ खारना खाने से, उसके साथ बात करने से, एड्स आपको नहीं हो सकता है, इस भर्म में नहीं रहना चाहिए, कि आप किसी के साथ जिसको एड्स हुआ है, उसके ब्लड के कंटेक्ट से होगा, सेक्शुल कंटेक्ट से होगा, कभी भी हाथ मिलाने से आपको एर्ड्स नहीं होता है, जब एर्ष होता है तो बिक्ती में क्या का लच्छन आने लगता है उसको धिर्द बुखार रहने लगता है उसको भार में कमी आने लगता है दस्त होने लगता है कफर आने लगता है खजली होने लगता है सांस लेने मुसको तकलीफ होने लगता है जो लीम्प जो नस्वें उसमें गांठे आने लगती हैं। इस टैप की समस्या उसको धिरे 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 बढ़ने लगता है। अधि उसको कोई बीमारी हो गया तो जल्दी फिर ठीक नहीं होता है। किए उसकी जो परुतेयों धक च्हमता होती है और कोई भी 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 मारी ठीक करने के लिए द्यूद के प्रद्रोदों धक्राग के टान हो ila होगा धिरे उसके कोई भी बीमारी होगा वो वीमारी जल्दी ठीक नहीं होगा इसके लिए जांच इसके लिए बहुत सा टैप के जांच है जिससे आप पता लगा सकते हैं जैसे इलसा E, L, I, S, H, ILSS test किया जाता है, जिसके दोरा का कियाता है, इसको पता किया जाता है, HIV test होता है, dot blot ऐसे भी कियाता है, western blot test किया जाता है, radio immunosuppression test किया जाता है, और ऐसे का कि इसको बहुत से जाज़ है जिसके दोरा इसको पता किया जा सकता है आप इसको कैसे कंट्रोल करेंगे इसको कंट्रोल कैसे किया सकता है इसको उबचार कैसे किया सकता है इसको सबसे बहतर है लोगों में जगरिती पर्दा करना लोगों को जगरू करना क्योंकि ऐसी बीमारी है कि जब तक से लोग इसको समझेंगे नहीं, जब तक से लोग इसको जानेंगे नहीं, जब तक से लोग इसको समझने की कोशिस नहीं करेंगे, कि बीमारी कैसे फैल रहा है, अधि हमको बचना है, तो हम इसको कैसे बचाव कर सकते हैं, तब तक से बीमा नबनाएं आप बहुत ज़्यादा लोगों के साथ यौन सबंद नबनाएं यौन सबंद बनाते समय कंडोम का परियोग अवस्थ करें और मीडिया में टीवी में समाचर में इसका जदा सजदा परचार परसाद करना चाहिए तक कि जदा सजदा लोग इस बातों से समझे इस में जग रुकता आये चाहिए संक्रमा को कैसे रोका जाए इसके दूसरी चुपा है जैसे कोई ब्यक्ति अधी एट से गरसी थे तो उसका ब्लड कभी डूनेट नहीं करना चाहिए ना उसका ब्लड कभी लेना चाहिए ब्लड ट्रांस्विजन करते समय इस चीज को जाच कर लेना चाहिए अस्पताल में अधियापी इंजक्शन य्श्र रहें एक ब्यक्ति को एक ही इंजक्शन का भी जामाच जर्ण करना चाहिए कह भी एक ब्रगती दूसरी डिक्ति का उइंज नहीं करना चाहिए उसके बाद बहुत से एंटिबारल दपाई है जिसको प्रियोग लोभीर एडी एडिनावीर अनि बहुत ऐसे एंटिवारल ड्रक्स है जिसका प्रियोग करने से ब्यक्ति को क्या होता है कुछ लाइफ जो होता है ज्यादा दिन तक चल जाता है इसको आप नर्सिंग मनेजमेंट कैसे किजिएगा जिसके किसी ब्यक्ति को जब एचयवी संक्रामी का पता चलता है तक ब्यक्ति को बहुत ज़्यदा अगहात लगता है उसको दुख होता है तो ईस weißप बþतों को जदा पहलाना नहीं चाहिए इस बात को हमेसा ही गुपत रखना चाहिए बहुत ज़्यदा लोगों से सेर नहीं करना चाहिए नहीं तो लोगों क्या होता है जो ब्यक्ति इस बिमारी से गरसित होता है उसको बहुत बड़ा सादमा लगता है इसलिए इस बात को ध्यान रखना चाहिए ब्यक्ति को प्यार से उसके उपचार के तरीका बताना चाहिए और सहस्त देना चाहिए आप बहुत दिन तक भी भी जी सकते हैं इसके लिए कोई टेंसर लेने के जिरूत नहीं है अधि कोई महिला इस बिमारी से गरसित हो चुकी है चाहिब हो चुका है तो उसको कभी भी गर्भावती हो नहीं होने देना चाहिए उससे कहा होता है को उसके भक्चा में भी बिमारी जा सकता है कि मरिजों को ट्रीटमेंट करते समय हमेसा गलब्स गाउन मास्क प्रयोग करंश है और लोगों को जिस बिमारी से जियो ब्यक्ति मेरा है उसके प्रिमार को भी इसके बारे में समझना चाहिए बताना चाहिए کہ कैसे उसे बचा जाए और कैसे इसे सुरचित रहा जाए थैंक्यू जेनम सेकेंड यर का मैं मेटिकल सर्चिकल सेकेंड का मैं अगले टोपी के बारे में बात करूँगा एड्स एड्स क्या है